नमस्कार आपका स्वागत हैं इंडिया पबलिक खबर में सोशल मीडिया के इस दौर में जहां घर बैठे लोग देश और दुनिया से जुड़ सकते हैं तो वही ये प्लाटफॉर्म बिछलों को भी अपनों से मिलाने में काफी मददगार साबित हो सकता है एक ऐसा ही हैरान करने वाला मामला साबने आया है जहां काम के सिलसले में 20 साल पहले विदेश यात्रा कर लापता हुई मुंबई की एक महिला हमीदा बानु को सोशल मीडिया की मदद से पाकिस्तान में धूर निकाला गया है एक पाकिस्तानी यूट्यूबर मारूफ ने अपने चैनल पर उसकी कहानी अपलोड की जिससे उसे अपने परिवार से संपर्क करने में मदद मिली परिवार अब उसे पाकिस्तान से वापस लाने के लिए भारत सरकार की मदद चाहता है हां दुबई पूल कर गई तो आप लोग संपर्क निकरता है नहीं करें अम साथ में भी ने गए ते और हम लोगों माल पता भी नहीं नहीं जा रही ती तो अम गाव में ते जब इना बटाए मम्मी ने वीडियो में तो बोलिए के मुझे एजन नहीं मना किया था कि किसी को में मम्मी रहे अब के दुबई वा था काम के खाना बनाने के काम के जब से वह मंड़ और आन ने करता तो पोन ने करें नहीं हाज अजब इस पहले कि जब वो गाए थे उसके बिछन आपकी बीछ बाट हुए थी नहीं भी थी तो जब वो आई में रिटर्न नहीं आए तो जो जाती थी तो जब बाद devastating थी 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 ले अचाहें तो के बाद मोबाई भूल की टा दिए अवर steadily तर से फांपटनी को आदा के लियुक्षा यदॉ किने साल में लगता है? 20 साल में लगता है, 2009 साल लड़का ये जो छुटा वाला है ना वो एक साल के बागता है 2002 याद है दुक मंगा 2002 का मंगा अपने पड़ागे शिला कि मम्मी पाकिस्तान में है अभी ये वीडियो देखने से ही पता चलाने जानकारी के मताबिक पाकिस्तान में सामाजिक कार्यकरता वली उल्लाह मारूफ की मुलाकात हमीदा बानोसी हुई हमीदा ने उन्हें बताया कि मुंबई में एक ट्रावल एजेंट ने 20 साल पहले किस तरह दोबई में काम देने का बादाकर उनके साथ ठगी की थी एजन्ट ने उन्हें मुंबई से दुबई भीजने के बजाए पाकिस्तान भीज दिया धोखे से पाकिस्तान पहुँचने के बाद बानो पाक के सिंध प्रांत में हैदराबाद शहर में रहने लगी और फिर बाद में उन्होंने वहीं के एक स्थानी अव्यक्ति से शाबी कर ली जिससे उन्हें एक संतान हुई लेकिन शादी के कुछ साल बाद ही उनके पती की मौत हो गई हमीदा की दर्दनाग कहानी सुनकर और उनकी घर लोटने की गुहार सुनकर मारूफ ने उनका वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया साथ ही मुंबई में हमीदा के परिवार को तलाश करने के लिए किसी सामाजिक कारिकर्ता की तलाश करने लगे उनकी मुलाकात काफलान शेक से हुई मारूफ के रिक्वेस्ट पर शेक ते हमीदा का यूट्यूब वीडियो अपने स्थानिय वाट्साप ग्रूप में अपलोड कर दिया आखिरकार ब्रूप में मिली जानकारी की बदौरत शेक हमीदा की बेटी यासमीन बशीर शेक तक पहुँच गए जो कुरला के कसाईवाडा एरिया में रहती है बहराल हमीदा का परिवार उसे पाकिस्तान से वापस लाने के लिए भारत सरकार से मदद की आस लगाये हुए है लेकिन इस मामले के सामने आने के बाद एक बात तो साफ है कि सोशल मेडिया की काफी पॉजिटिव इफेक्ट्स भी होते हैं जो लोगों की जिन्दगी भी बदल सकते हैं इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं साथी देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूब चानल को और बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूले